हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने सिलेबस दो तीन दिन पहले जारी कर दिया है। आज हम लोग उसको लेकर आए हैं आपके सामने और आज सिलेबस को लेकर चर्चा करेंगे कि सिलेबस क्या जारी किया गया है, कैसे एग्ज़ाम होगा, कितने टर्म में एग्ज़ाम होगा, कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टर्म वन कैसे होगा, टर्म टू कब होगा, ये सब बात को लेकर हम लोग चर्चा करेंगे आज। तो आप लोगों को पहले से भी मालूम है और पेपर में भी पहले से आ चुका है कि टर्म वन, वन का एग्ज़ाम जो क्लास इलेवेंथ का है वो नवंबर में होने वाला है और टर्म टू का एग्ज़ाम मार्च में होने वाला है। यानी क्लास इलेवेंथ का टर्म वन नवंबर में होगा, टर्म टू मार्च में होगा, क्लास ट्वेल्थ का दिसंबर में होगा और मई में होगा। तो क्लास ट्वेल्थ का तो हम लोग वीडियो पहले बना चुके हैं, जो लोग क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं वो क्लास ट्वेल्थ का वीडियो देखिए, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिलेगा। क्लास इलेवेंथ का आज हम लोग वीडियो बना रहे हैं। क्लास इलेवेंथ में क्या पढ़ना है बच्चों को, कैसे एग्ज़ाम देना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे टेंथ पास करने के बाद अभी नए हैं, उनको आइडिया नहीं लग पा रहा है कि क्या पढ़े, किस मोड में पढ़े, कैसे पढ़े, उसको लेकर हम लोग आज वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आज, आज हम लोग इलेवेंथ कॉमर्स का वीडियो बना रहे हैं और इलेवेंथ कॉमर्स के सिलेबस को लेकर पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन करेंगे। आज जो हम लोग सब्जेक्ट चुने हैं, सबसे फर्स्ट सब्जेक्ट डिस्कस करने के लिए वो है इकोनॉमिक्स। और आपको मालूम होना चाहिए कि इकोनॉमिक्स ऐसा सब्जेक्ट है जो आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स तीनों स्ट्रीम में सेम सिलेबस होता है। यानी अगर कोई बच्चा आर्ट्स का भी है तो वो भी इस वीडियो को आराम से देख सकता है, इससे फ़ायदा ले सकता है। अगर वो साइंस का है तो भी फ़ायदा ले सकता है और कॉमर्स वाले को तो फ़ायदा है ही है। तो चलिए ये इकोनॉमिक्स, अब देखिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल क्या किया है, इकोनॉमिक्स का सिलेबस हिंदी में लिख दिया। अब सोचिए कि इकोनॉमिक्स को वो कभी भी साइंस और कॉमर्स का पार्ट माना ही नहीं है, इकोनॉमिक्स को आर्ट्स का पार्ट माना है और आर्ट्स में सारा सिलेबस हिंदी में जारी करता है, तो इसलिए इसको हिंदी में जारी कर दिया। अब देखिए यहाँ पे कम से कम इंग्लिश तो लिखना चाहिए, क्योंकि जो सीबीएसई मीडियम वाले बच्चे हैं, इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं, उनको दिक्कत होती है। तो हम लोग सब सारे का इंग्लिश भी लिखते चले जाएंगे कि क्या क्या आखिर चैप्टर्स इंग्लिश में हम लोगों को पढ़ना है, एक एक करके सबके बारे में हम लोग लिखते चले जाएंगे, कौन कौन से चैप्टर्स इसके अंदर हैं जो हम लोगों को पढ़ना है। तो चलिए इकोनॉमिक्स के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं कि इकोनॉमिक्स में सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट देख रहे हैं इकोनॉमिक्स, क्लास आपका इलेवंथ है और टर्म वन की बात करें, दो टर्म में एग्जाम होंगे। टर्म वन ऑब्जेक्टिव होगा और टर्म टू जो होगा वो सब्जेक्टिव होगा। मालूम होना चाहिए term one objective, term two subjective. Objective का मतलब है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, चार ऑप्शन रहेंगे, जो आपको सही आंसर लगता है वो जाके बॉक्स में फिल कर देना है, वो एम आर सीट आपको मिल जाएगा। और सब्जेक्टिव के अंदर क्या होगा, इसमें चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेंगे, पूछा जाएगा, चालीस में आपको जितना अच्छा लगता है सही मार सकते हैं, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। लेकिन सब्जेक्टिव में क्या होगा, सब्जेक्टिव में तीन तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, very short answer type question, short answer type question and long answer type question. फिर से बता रहे हैं, very short answer type question जिसको वन वर्ड क्वेश्चन बोलते हैं, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर एक वर्ड में ही हो जाएगा। दूसरा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन और very sorry long answer type question, तीन मॉडल में क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे जो सब्जेक्टिव मोड में होगा। और आप सब लोगों को बता दें क्लास इलेवन का ये एग्जाम मार्च में होने वाला है, जैसा अभी तक नोटिफिकेशन जैक की तरफ से जारी किया गया। और ये एग्ज़ाम जो है वो नवंबर सॉरी दिसंबर में होगा और ये मई में होगा, सॉरी।
क्लियर? क्लास ट्वेल्थ के लिए नवंबर और मार्च का कंडीशन है। क्लास इलेवेंथ के लिए एग्जाम दिसंबर और मई का कंडीशन है। दिसंबर में टर्म वन होगा और मई में टर्म टू होगा। अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि आखिर टर्म वन के अंदर क्या पढ़ना है। तो टर्म वन के अंदर आपको पढ़ना है स्टैटिस्टिक्स। दो पोर्शन है आपके इकोनॉमिक्स में, स्टैटिस्टिक्स है और इंडियन इकोनॉमी है। तो स्टैटिस्टिक्स के अंदर क्या पढ़ना है? स्टैटिस्टिक्स के अंदर सबसे पहले इंट्रोडक्शन पढ़ना है, इंट्रोडक्शन ऑफ स्टैटिस्टिक्स। दूसरा कलेक्शन ऑफ डेटा पढ़ना है, कलेक्शन ऑफ डेटा। उसके बाद organisation of data, organisation of data पढ़ना है, यानी पूरा थियोरेटिकल। और प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, पूरा का पूरा थ्योरी दे दिया है, प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा ये आपको पढ़ना है। ध्यान दीजिएगा, सबका इंग्लिश भी हम लिखते चले जा रहे हैं। सबसे पहला पढ़ना है स्टैटिस्टिक्स के अंदर introduction of statistics, collection of data, organisation of data and presentation of data. ये हम लोगों को टर्म वन के अंदर पढ़ना है स्टैटिस्टिक्स पोर्शन से। अब हम लोग यहाँ इंडियन इकोनॉमी, भारतीय अर्थव्यवस्था पोर्शन से क्या पढ़ना है, इंडियन इकोनॉमी हम लोगों को क्या पढ़ना है, तो इंडियन इकोनॉमी में सबसे पहले पढ़ना है स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था। इसको बोलते हैं Indian economy on the eve of independence, Indian economy on the eve of independence. ये इसका मतलब हम लोग को इसमें यह पढ़ना है कि आज़ादी के दिन 1947 में जब हम आज़ाद हुए तो भारत की अर्थव्यवस्था कैसी थी, कैसी अर्थव्यवस्था हम लोगों को मिली भारत में, और वहाँ से जर्नी ना 2022 तक आपको पढ़ना है। तो पहला पढ़ना है भारतीय अर्थव्यवस्था आज़ादी के दिन 1947 के दिन क्या हुआ था, इसीलिए लिखा है स्वतंत्रता की पूर्व संध्या यानी आज़ादी के पहले वाले शाम में भारत की इकॉनमी कैसी थी, कितनी बदतर स्थिति थी, वो पढ़ना है। उसके बाद दूसरा पढ़ना है इंडियन इकॉनमी, देखिए 1950 से लेकर 1990 तक का सफ़र पढ़ना है कि भारत की अर्थव्यवस्था 1950 से लेकर 1990 तक कैसे डेवलप की है, क्या-क्या विकास हुआ है, एक्सपोर्ट कितना बढ़ा, इंपोर्ट का क्या हाल है, इंडस्ट्रियल का क्या हाल है, एग्रीकल्चर सेक्टर का क्या है, हेल्थ सेक्टर का क्या है, एजुकेशन सेक्टर क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, बिजली पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही, रोड बन रहे कि नहीं बन रहे, पीने का पानी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, हॉस्पिटल का फैसिलिटी कि नहीं, सारा का सारा आपको इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी इकॉनमी को पढ़ना है। 1950 से 1990 तक का जर्नी आपको पढ़ना है यहाँ। क्यों 1990 तक का? क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति आई थी और भारत की अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद बिल्कुल बदल गई। उससे पहले की अर्थव्यवस्था पढ़ना है कि आप प्री 1991, 1991 से पहले की जो अर्थव्यवस्था थी वो पढ़नी थी। 1991 के बाद जब हमारे पास आया न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी या इकोनॉमिक रिफॉर्म्स बोल सकते हैं 1991, पूरा देश का अर्थव्यवस्था बदल गया। और उसके नीचे पढ़ना, देखिए यही था 1991 में उदारीकरण, जिसको बोलते हैं लिबरलाइजेशन, निजीकरण प्राइवेटाइजेशन एंड वैश्वीकरण ग्लोबलाइजेशन, ये पढ़ना है 1991 का इकोनॉमी के बारे में। उसके बाद पॉवर्टी, निर्धनता का मतलब होता है पॉवर्टी, गरीबी, आपको पॉवर्टी के बारे में पढ़ना है और यहाँ बोलता है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन पढ़ना है, ह्यूमन कैपिटल मानव पूंजी का निर्माण, ये है आपका सिलेबस पूरा, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन पढ़ना है। अब यहाँ है टर्म टू के अंदर क्या पढ़ना है, तो टर्म टू के अंदर सांख्यिक सांख्यिकी में आपको पढ़ना है मीन मीडियन मोड, इसको बोलते हैं सेंट्रल टेंडेंसी, उसका बाद बोलते हैं measure of dispersion, measure of dispersion, correlation और इंडेक्स नंबर। पूरा का पूरा मैथमेटिक्स पोर्शन आ गया है टर्म टू के अंदर। ये सारे मैथ्स हैं, सारे के सारे मैथमेटिक्स हैं जो हम लोग को टर्म टू के अंदर पढ़ना है। और इंडियन इकोनॉमी में क्या पढ़ना है, तो इंडियन इकोनॉमी पढ़ना है रूरल डेवलपमेंट, पहला पढ़ना है रूरल डेवलपमेंट, ग्रामीण विकास। दूसरा पढ़ना है एम्प्लॉयमेंट, रोजगार, रोजगार के बारे में पढ़ना। आधारिक संरचना, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इसको बोलते हैं। आधारिक संरचना को क्या बोलते हैं, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इसके अंदर पढ़ना है। फिर पढ़ना है एनवायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, पर्यावरण एवं धारणीय विकास, भारत और उसके पड़ोसी देशों का तुलनात्मक अध्ययन, comparative study of India and its neighbours, जो इसके पड़ोसी देश है, जैसे चाइना के साथ भारत का क्या रिलेशन है, भारत का चाइना के साथ तुलना करके देखेंगे, भारत का पाकिस्तान के साथ तुलना करके देखेंगे। तो ये आपके टर्म टू के सिलेबस हैं और ये आपके टर्म वन के सिलेबस हैं। तो बच्चों स्टार्ट कर देते हैं टर्म वन, बहुत ही टफ है, समय लगेगा बट इम्पॉसिबल कुछ भी इस दुनिया में नहीं होता है। मैं आपको बता दूं कि जो बच्चे ONLINE CLASS भी करना चाहते हैं वो मेरे नंबर पर जो आपके स्क्रीन पे दे रहा है, दिख रहा है, वो ज़रूर फ़ोन कर लें और आप ONLINE CLASS में मेरे एप्लीकेशन में जुड़ सकते हैं। मेरा एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, COMMERCE WORLD HZB के नाम से, COMMERCE WORLD HZB के नाम से एप्लीकेशन है, तो प्लीज़ डाउनलोड कर लेंगे, उसमें सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। मेरा online class, recorded videos, online test और उसका सॉल्यूशन, टेस्ट का सॉल्यूशन भी हम लोग YouTube के ऊपर लाइव आके करते हैं, बच्चों के साथ डिस्कशन करके करते हैं, क्योंकि कोई भी ट्यूशन आपका टेस्ट तो लेता है बट टेस्ट का सॉल्यूशन नहीं देता है। अगर सॉल्यूशन बच्चे को मिल जाए टेस्ट का तो बच्चे का कॉन्सेप्ट डेवलप होगा, बच्चे का माइंडसेट अच्छा होगा, बढ़िया बनेगा। तो चलिए हम लोग आगे चलते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। अब जो सब्जेक्ट है वो कॉमर्स के स्टूडेंट को हमेशा तंग करने वाला सब्जेक्ट है, सभी बच्चे जान गए होंगे, उसका नाम है अकाउंट्स, कॉमर्स का बाप।
तो चलते हैं अकाउंट सब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं। अकाउंटेंसी टर्म वन का, और ये क्लास इलेवंथ का याद रखिएगा, क्लास इलेवंथ की बात कर रहे हैं, अकाउंट्स टर्म वन। ये टर्म टू का सिलेबस है। टर्म टू के अंदर अकाउंटेंसी में क्या कवर पढ़ना है, तो टर्म टू तो सब्जेक्टिव है भाई साहब, उसको अभी छोड़ देते हैं। चलते हैं टर्म वन में। पहला पढ़ना है इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग। इसके अंदर बहुत सारे चैप्टर हैं। बेसिक बोलता है थ्योरी बेस ऑफ अकाउंटिंग, इसके अंदर बहुत सारे चैप्टर्स हैं। आप सोचिएगा कि सर इंट्रोडक्शन का मतलब एक्सरसाइज वन नहीं, एक्सरसाइज में वन पढ़ना है, टू पढ़ना है, क्लियर, वन टू इसी के अंदर आ जाएगा। इसमें थ्री पढ़ना है, फोर पढ़ना है, फाइव पढ़ना है, सिक्स पढ़ना है, सेवन पढ़ना है, अगर आप एस के सिंह के बुक से पढ़ रहे हैं तो सर। फिर रिकॉर्डिंग ऑफ बिजनेस ट्रांजेक्शन में एट नाइन से शुरू हो जाइए, एट नाइन टेन इधर चलेगा, यानी जर्नल पढ़ना है, लेजर पढ़ना है, ट्रायल बैलेंस, कैश बुक पढ़ना है, ये सब इसके अंदर है। उसके बाद ट्रायल बैलेंसेस पढ़ना है, journal, ledger, cash book, subsidy book सब इसके अंदर पढ़ना है। रिकॉर्डिंग ऑफ बिजनेस ट्रांजेक्शन में क्या होता है, जर्नल भी रिकॉर्डिंग ऑफ बिजनेस ट्रांजेक्शन है, लेजर भी रिकॉर्डिंग ऑफ बिजनेस ट्रांजेक्शन है, कैश बुक भी रिकॉर्डिंग ऑफ बिजनेस ट्रांजेक्शन है, सब्सिडी बुक भी रिकॉर्डिंग ऑफ बिजनेस ट्रांजेक्शन है। तो ये सारे एक ही के अंदर पढ़ने हैं। अब पढ़ना है trial balances, rectification of errors, depreciation, provision and reserves. ये आपके टर्म वन के सिलेबस है। ये सब चैप्टर मिलेगा, लेकिन ये चैप्टर आपके बुक में होगा ही नहीं। अगर आप एस के सिंह का बुक पढ़ रहे हैं या बाकी किसी साइड बुक को पढ़ रहे हैं तो ये चैप्टर आपके बुक में होगा ही नहीं, क्योंकि ये syllabus N C E R T से डिजाइन होता है, एन सी ई आर टी से डिजाइन होता है ये syllabus। N C E R T में इतना ही चैप्टर्स हैं आपके। अब चलते हैं चैप्टर टर्म टू के अंदर। तो टर्म टू के अंदर पहला चैप्टर पढ़ना है बिल्स ऑफ एक्सचेंज, दूसरा पढ़ना है financial statement of sole proprietorship without adjustment, adjustment इसमें नहीं रहेगा, लेकिन यही सेम चैप्टर यहाँ पे रहेगा विथ एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट इसमें रहेगा। कंप्यूटर इन अकाउंटिंग पढ़ना है और accounting in data base system पढ़ना है। ये आपका टर्म टू का सिलेबस है अकाउंटेंसी का। अब हम लोग डिस्कस करते हैं टर्म टू के अंदर ये पढ़ना है। आप अपने बुक में मिलाएंगे तो कुछ कुछ चैप्टर जैसे बिल्स ऑफ एक्सचेंज मिल जाएगा, एक चैप्टर दो रो एक, एक ही साथ चैप्टर है, तो एक चैप्टर दो चैप्टर इसमें टर्म टू में देखिए कितना कम पढ़ना है। एक चैप्टर है, ये एक चैप्टर हो गया और एक ये हो गया, ये तो एक दिन में दो दिन में ख़त्म हो जाएगा, कुछ खास नहीं। तो एक चैप्टर ये हो गया, ये दोनों मिला के लगभग एक महीना से ऊपर चला जाता है। तो एक चैप्टर ये दोनों चैप्टर ये कुछ है ही नहीं। और टर्म वन के अंदर ज़्यादा पढ़ना है, टर्म वन के अंदर डेप्रिसिएशन भी है, प्रोविजन भी है, ट्रायल बैलेंसेस, रेक्टिफिकेशन, बहुत सारे चैप्टर्स हो जाएंगे। लगभग सोलह चैप्टर इसके अंदर पढ़ना होगा आपको, लगभग आपके बुक से सोलह चैप्टर इसके अंदर पढ़ना होगा आपको। तो चल दिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं हम लोग बिजनेस स्टडी की तरफ चलते हैं। बिजनेस स्टडी का आधा सिलेबस यहाँ, आधा अगले स्लाइड में। चलिए आधे को डिस्कस कर लिया जाए। तो चलिए हम लोग बिजनेस स्टडी के बात, बारे में बात करते हैं। Class eleventh business study term one का सिलेबस क्या है, टर्म टू का तो इधर दिया हुआ है।
टर्म वन के अंदर सबसे पहले पढ़ना है nature and objective of business. ये बिजनेस स्टडी के अंदर nature and objective of business, business क्या है, क्यों करते हैं, कितने प्रकार का होता है, वो तो हम लोग अगले पढ़ेंगे। कितने प्रकार का होता है उसको बोलते हैं व्यावसायिक संगठन के प्रारूप या स्वरूप। कितने तरह का बिजनेस होता है, प्राइवेट सेक्टर बिजनेस होता है, पब्लिक सेक्टर बिजनेस होता है, मिक्स सेक्टर बिजनेस होता है। प्राइवेट सेक्टर में कौन-कौन से हैं, पब्लिक सेक्टर में कौन-कौन से हैं, मिक्स सेक्टर में कौन-कौन से हैं, सबके बारे में पढ़ेंगे, सबका नाम पढ़ेंगे, मीनिंग पढ़ेंगे, मेरिट पढ़ेंगे, डिमेरिट पढ़ेंगे, फीचर्स पढ़ेंगे। ये हम लोग को पढ़ना है व्यावसायिक संगठन के प्रारूप, इसको बोलते हैं फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। ये होता है nature and objective of business, ये होता है फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। और इसको बोलते हैं निजी, सार्वजनिक और भूमंडलीय उपक्रम का मतलब है प्राइवेट सेक्टर, पब्लिक सेक्टर और global enterprises. Private sector, public sector और ग्लोबल इंटरप्राइजेज। ग्लोबल इंटरप्राइजेज का मतलब प्राइवेट सेक्टर के अंदर वैसे बिजनेस के बारे में पढ़ना है जिसका मालिक एक पब्लिक होता है, एक जनता होती है, प्राइवेट इंडिविजुअल होता है। पब्लिक सेक्टर में ऐसे बिजनेस आएंगे जिसकी, जिसका मालिक सरकार होती है। और ग्लोबल इंटरप्राइजेज में ऐसा है जो दुनिया में फैला होता है, एक देश का बिजनेस है और पूरी दुनिया में अपना राज कर रखा है, ऐसे बिजनेस के बारे में हम लोगों को कहाँ पढ़ना है, ग्लोबल इंटरप्राइजेज में। और उसके बाद पढ़ना है व्यवसाय की उभरती पद्धतियाँ, ये तो हम लोग दे-, देखेंगे। तो ये बहुत ही छोटा सिलेबस आपका टर्म वन का दिया है बिजनेस स्टडी के अंदर। टर्म टू का अभी इसके और आगे नीचे हो सकता है, दो तीन और है। टर्म टू के अंदर है बिजनेस सर्विसेज, जिसके अंदर बैंक पढ़ना है, इंश्योरेंस पढ़ना है, वेयर हाउसिंग पढ़ना है, सब इसके अंदर पढ़ना है। व्यावसायिक वित्त, पैसा कहाँ से आएगा, स्मॉल ट्रेड, स्मॉल बिजनेस इसको बोलते हैं, इंटरनल ट्रेड, ये सब हम लोगों के टर्म टू के सिलेबस हैं जो सब्जेक्टिव मोड में आपसे पूछे जाएंगे। और टर्म वन के अंदर चार इधर है और बाकी अगले स्लाइड में हम लोग चलते हैं, तो अगले स्लाइड में आपके पास आ जाएंगे। देखिए अगले स्लाइड में आपके पास आ गया, आ जा सिम सिम, चलो खुल गया सिम सिम, है ना, तो जादू से खुल गया। अब देखिए इसमें पढ़ना है व्यवसाय का सामाजिक उत्तरदायित्व और व्यवसाय की नैतिकता पढ़ना है और निर्म-, कंपनी का निर्माण पढ़ना है, यानी छः चैप्टर हम लोगों को इसके अंदर पढ़ना है और इसके अंदर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पढ़ना है। देखने में भले छः लग रहा है भाई साहब, सिलेबस है बड़ा, क्योंकि ये एन सी ई आर टी के बेस पर सिलेबस डिजाइन किया जाता है और एन सी ई आर टी में चैप्टर्स इतने ही होते हैं, लेकिन उसको साइड बुक क्या करता है, उस चैप्टर को एलेबरेट करके बड़ा बना देता है। तो हम लोगों को जो सिलेबस पढ़ना है वो बड़ा ही है, देखने से लग रहा है छोटा है। अब देखिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल की दुर्दशा कि इन्होंने अकाउंट्स का सब्जेक्ट डबल मार दिया, अकाउंट्स का सिलेबस डबल मार दिया इन्होंने। घबराइएगा नहीं, डबल एग्ज़ाम नहीं होगा, एग्ज़ाम एक ही होगा। सिलेबस इन्होंने गलती से डबल कर दिया। तो भाई साहब इसको क्रॉस कर देता हूँ मैं, क्योंकि अकाउंट्स का सिलेबस हम लोगों ने डिस्कस कर चुका है। तो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, उसके बाद ये सिलेबस फिर से डाल देना, ये झारखंड एकेडमिक काउंसिल की कहीं ना कहीं बेवकूफ़ी दिखती है कि पता नहीं कि कौन इस सिलेबस को चेक किए कि पूरा का पूरा सिलेबस फिर से आ गया। और आपको एक बात मालूम होना चाहिए कि 11th क्लास का सीए का कॉमर्शियल अर्थमेटिक्स, जिसको बीएमटी भी बोलते हैं लोग, मैथमेटिक्स का सिलेबस आया ही नहीं है। तो मुझे लगता है कि जहाँ पे सीए का सिलेबस होना चाहिए वहाँ टाइपिंग करने वाले भाई साहब ने गलती से अकाउंट्स का सिलेबस पुट कर दिया।
यही मिस्टेक हुआ होगा, इसलिए सीए गायब और अकाउंट्स डबल। तो चलिए हम लोग डबल नहीं पढ़ेंगे और डबल एग्जाम भी नहीं देंगे, टेंशन नहीं लेना है। चलते हैं ईटीपी की तरफ। ईटीपी क्या सब्जेक्ट, ये कौन सा सब्जेक्ट आ गया भाई, कौन सी चिड़िया का नाम ईटीपी है? ईटीपी वो चूड़ती हुई चिड़िया हैं जो आज के समय में सबसे ज़्यादा यूज होती है। इंटरप्रेन्योरशिप एक नया उभरता हुआ बिजनेस, एक नया कॉन्सेप्ट, एक नया तरीका। आज बच्चों में इंटरप्रेन्योरशिप का क्वालिटी डेवलप किया जा रहा है कि आप इंटरप्रेन्योर्स बनो, एक नए सोच का बिजनेसमैन बनो। आप जो भी देख रहे हैं Facebook, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, चाहे आप अगर हाँ, सोशल मीडिया को छोड़ दीजिए और मार्केटिंग की बात करें तो आपके पास अमेजन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, ये सब क्या है, यो यो होटल्स, ये सब क्या है? ये सब एंटरप्रेन्योर्स हैं, नए सोच के लोग हैं, कम पैसा लगा के बिजनेस तेज़ी से बनाना। ओला, उबर सब क्या है, सब एंटरप्रेन्योर्स है। तो आज भारत भी सोच रहा है कि अपने बच्चों में हम इंटरप्रेन्योरशिप क्वालिटी डेवलप करें, ऐसा क्वालिटी डेवलप करें जिससे वो नए माइंडसेट का बिजनेसमैन बन सके और वो काम कर सके जो दुनिया में सब कर रहा है। उसके लिए एंटरप्रेन्योर्स का एक सिलेबस डिज़ाइन किया गया। आप भी समझिए, मज़ा आएगा इस सिलेबस पढ़ के, ज़बरदस्त चीज़ है। तो एंटरप्रेन्योर्स का टर्म वन के अंदर क्या पढ़ना है, टर्म टू के अंदर क्या पढ़ना है। टर्म वन के अंदर सबसे पहले पढ़ना है एंटरप्रेन्योर्स का मीनिंग क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, फॉर्म्स क्या है, कितने तरीके होते हैं, क्या कॉन्सेप्ट है और मीनिंग क्या है। दूसरा पढ़ना है एंटरप्रेन्योरशिप का meaning, concept and role of socio economic environment. इस अभी के समय के एनवायरनमेंट में क्या रोल है, क्या एंटरप्रेन्योर्स कर सकता है, एक नया सोच का बिजनेसमैन क्या कर सकता है सर, रैपिड चेंज कर सकता है, दुनिया को बदल सकता है, बिजनेस का माइंडसेट चेंज कर सकता है। क्या कोई सोचा था कि राशन दुकान दुनिया में फैल सकता है? आज से अगर पंद्रह बीस साल पहले कोई आदमी बोला होता ना कि हम ऐसा राशन दुकान खोलेंगे ना जिस मेरे से यहाँ से Hazaribagh में दुकान खोलेंगे और दिल्ली में बैठा हुआ आदमी खरीदेगा, तो आसपास वाला आदमी हंसता कि पागल हो गया, पगला गया ये। लेकिन आज क्या है, अमेजन क्या किया, राशन दुकान ऐसा खोला है कि पूरे दुनिया में कोई सामान खरीदता है तो मिल जाता है उसको। मतलब ऐसा राशन दुकान कि एक जगह पे दुकान खोला और पूरे दुनिया में सप्लाई मार रहा है। ये कौन लाया, कौन ला सकता है इसको, किसके लिए बस की बात है? वो सब एंटरप्रेन्योर्स है, दूसरे की बस की बात नहीं। बिजनेसमैन नहीं कर सकता क्योंकि बिजनेसमैन का दिमाग संकुचित होता है, एक लिमिटेड एरिया तक सोचता है बिजनेसमैन, वो खाली प्रॉफिट देखता है और ये अपने फ्यूचर में देखता है कि हमारा बिजनेस कितने तेज़ी से आगे बढ़ेगा। वैसे लोगों को एंटरप्रेन्योर्स बोलते हैं और वो आपको यहाँ पढ़ना है। तो चलिए नेक्स्ट सिलेबस बोलता है एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम। सरकार ने बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम चला रखे हैं जिससे एंटरप्रेन्योर्स को, नए सोच के बिजनेसमैन को डेवलप किया जा सके। तो ये सारे प्रोग्राम्स भी सरकार चला चुक चला रही है, entrepreneurship development programmes, critical evolution entrepreneurs development programme. देखिए क्रिटिकल एवोल्यूशन ये भी आपका सिलेबस है, सब सिलेबस में ही है अकॉर्डिंग। इसका हिंदी नहीं दिया, देखिए किसी में इंग्लिश दे देता है, किसी में हिंदी दे देता है। यही दुर्दशा है झारखंड एकेडमिक काउंसिल का। चलिए कोई बात नहीं, हम लोग पढ़ते हैं। Role of entrepreneurs in economic development as an innovators. Innovator का मतलब न्यू थिंकिंग का, कुछ नया करेगा, ये पुराने में बर्दाश्त ही नहीं करेगा, ये कुछ नया लेकर आएगा, समथिंग न्यू।
तभी तो प्रोडक्ट बिकेगा। सब साबुन बना रहा, आप भी साबुन बनाओगे, ज़िंदगी में नहीं ग्रोथ कर पाओगे। सब साबुन बना रहा, आप ऐसा चीज़ बनाओ, ऐसा साबुन बनाओ कि लोग तुरंत खरीदें, क्योंकि आपका कंपटीटर नहीं मिलेगा। जो व्यक्ति इनोवेटर होता है, जो नया आविष्कारक होता है, उसका कोई कंपटीटर नहीं होता है। पहली बार मोबाइल आया, कोई कंपटीशन नहीं, किसी के पास सही नहीं था, दम के बेचा। अब सब कंपनी मोबाइल लेकर आई, कंपटीशन बढ़ जाता है। तो चलते हैं आगे, role of entrepreneurship in balanced economic development. अगर इकोनॉमी आपकी बैलेंस डेवलप होगी तो उसमें रोल क्या है एंटरप्रेन्योर्स का, क्या कर सकता है एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है, pursuits, human activities and economic non economic. Innovation भी आपको पढ़ना है इसके अंदर, एंटरप्रेन्योर्स का भी पढ़ना है कि एंटरप्रेन्योर्स क्या होता है, बिजनेस एथिक्स पढ़ना है इसके अंदर, एक्वायरिंग एंटरप्रेन्योर्स वैल्यूज़ क्या होता है, एटीट्यूड क्या होता है, मोटिवेशन, एटीट्यूड देखते होंगे। एंटरप्रेन्योर्स एक अलग एटीट्यूड में रहता है, उसको हम लोग घमंड बोल देते हैं कि बहुत घमंड चढ़ गया, एकदम एटीट्यूड बदल गया इसका। एंटरप्रेन्योर्स हमेशा कुछ नया सोचता है, जब नया सोचेगा तो उसका एटीट्यूड ऑटोमेटिक बदलेगा। तो ये सब पढ़ना है कि एटीट्यूड क्या होता है, वैल्यूज़ क्या होता है, आपको बदलना चाहिए एटीट्यूड। अगर आज से आप अपने आप को बिजनेसमैन मानते हो तो एटीट्यूड चेंज होना चाहिए। कस्टमर से बात करने का तरीका, लोगों से बात करने का तरीका, प्योर प्रोफेशनल बनना है, उसके लिए एटीट्यूड पढ़ने की जरूरत है कि कैसे आप अपने एटीट्यूड को चेंज करते हो। चलते हैं हम लोग टर्म टू के तरफ। Micro small and medium enterprises industry in India, छोटे इंडस्ट्री, मीडियम इंडस्ट्री, बड़े इंडस्ट्री कहाँ भारत में है। बिजनेस रिस्क भी हम लोग पढ़ेंगे, भाई बिजनेस में रिस्क भी तो होता है। और लीडरशिप क्वालिटी पढ़ेंगे। लीडरशिप क्वालिटी समझ रहे हो, एक बिजनेसमैन के अंदर क्या लीडरशिप क्वालिटी है। लीडर बहुत सारे होते हैं, ऑटोक्रेटिक लीडर होते हैं, डेमोक्रेटिक लीडर होते हैं। तो लीडरशिप क्वालिटी भी क्या, आप अपने बिजनेस को लीड कैसे करोगे, कम्युनिकेशन कैसे करोगे, अपनी बात को लोगों तक पहुंचाओगे कैसे, बहुत सारा बात आपके अंदर है। कस्टमर आए ना तो खूब बताएं, खूब समझाएं कस्टमर को, लेकिन भाई कस्टमर आएगा तब तो, और नहीं आ रहा है तब कम्युनिकेट कैसे करोगे, तब कस्टमर को कैसे समझाओगे अपने बारे में। और प्लानिंग पढ़ना है इसके अंदर, बैरियर्स ऑफ एंटरप्रेन्योर्स पढ़ना है, help and support of entrepreneurs पढ़ना है, जितने बिजनेसमैन उसको क्या हेल्प मिल सकता है, क्या सपोर्ट हो सकता है, अंडरस्टैंडिंग ऑफ मार्केट, और लास्ट है competitive analysis to the market या ऑफ द मार्केट. ये पूरा सिलेबस है। अब हम लोगों ने इलेवेंथ के सिलेबस में अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज़, इकोनॉमिक्स और ईटीपी को डिस्कस कर लिया। और मेहरबानी झारखंड एकेडमिक काउंसिल का कि सीए का सिलेबस ही नहीं जारी किया। तो भाई साहब डिस्कस क्या करें, जो रहेगा सब पढ़ेंगे, क्योंकि अभी तक जितना हम लोग डिस्कस किए हैं उसमें ये पता चला कि जो सिलेबस है उसमें जीरो परसेंट डिडक्शन है, एक भी चैप्टर काटा नहीं है जैक, सारा का सारा चैप्टर आपको पकड़ा दिया है। तो भाई साहब पकड़ा दिया तो पढ़ना पड़ेगा, अगर आप नहीं पढ़ेंगे, चालीस में चालीस लाना चाहते हैं ऑब्जेक्टिव में, तो मेहनत करना पड़ेगा। हमारे यहाँ ऑनलाइन टेस्ट होते हैं, ऑफलाइन टेस्ट होते हैं हर संडे। जो बच्चे OFFLINE CLASS कर रहे हैं हजारीबाग के अंदर, हजारीबाग में matwari में हमारा ट्यूशन है, वो ऑफलाइन में जुड़ सकते हैं टेस्ट में। जो ऑनलाइन है, बाहर के बच्चे हैं जो हजारीबाग में नहीं रह पा रहे हैं, मेरे ऑनलाइन टेस्ट में जुड़े, टेस्ट का सोल्यूशन भी आपको लाइव करके देंगे और सारा का सारा क्वेश्चन का डिटेल हम लोग डिटेल में चेक करेंगे, डिटेल में समझाएंगे, ताकि एक आंसर आपको याद ना हो, आपको उसके उससे रिलेटेड बहुत सारे आंसर क्लियर हो जाएं, इसको लेकर हम लोग चर्चा करेंगे। तो आप सभी लोग अगर कहीं ना कहीं जुड़े हैं, अच्छी बात है, जुड़े रहिए। अगर कहीं नहीं जुड़े हैं तो कुछ तो करिए, क्योंकि something is better than nothing. कुछ नहीं करने से कुछ करना अच्छा रहता है, क्योंकि अगर आपको अपने लाइफ में आगे बढ़ना है तो कुछ तो करना पड़ेगा, क्योंकि बिना कुछ किए कुछ नहीं होता है। तो आप बच्चों, अगर आप लोगों को लगता है ये वीडियो अच्छा लगा और आपके लिए फ़ायदेमंद है तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, ताकि आप अपने दोस्तों को शेयर करें, उसको भी इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। Thank you.